रोटी परोसते समय न करें ये भूल परिवार में पैदा हो सकती है परिसानिया नमबर एक यदि घर के किसी सदस्य की प्लेट में पहली रोटी खत्म हो जाए तो दूसरी रोटी कभी हाथ में लेकर नहीं जानी चाहिए रोटी को हमेशा किसी प्लेट में रखकर लेकर जाएं और फिर थाली में सर्व करें नमबर दो जियोतिस सास्तर के अनुसार माना जाता है कि हाथ में लेकर रोटी परोशने से परिवार के लोगों में आपसी मनमुटाव पैदा हो सकता है नमबर तीन अक्सर आपने घर के बड़े बुजुर्गों को यह कहते सुना होगा कि थाली में कभी भी एक साथ तीन रोटियां नहीं परोशनी चाहिए नमबर चार मान्यता है कि थाली में एक साथ तीन रोटी रख कर खाने से कुंडली में ग्रहों की इस्थिति कमजोर होती है और इसका प्रभाव घर की सुख सान्ती पर भी पड़ता है नमबर पांच आपने बहुत से लोगों को देखा होगा कि वह रात को रोटी बनाने के बाद आटा बच जाता है तो उसे फ्रीज में उठा कर रख देते हैं लेकिन वास्तू की द्रिश्टी से इसे गलत माना जाता है मानेता है कि बासी आटे की रोटियां बनाने से उसे खाने वाले के जीवन में नकारात मकता बढ़ती है